नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माई फंडामेंटल। तो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं indian oil corporation limited के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ये स्टॉक आज आपको साढ़े छः परसेंट की गिरावट क्यों दिखाया है और उसके पीछे वजह क्या है और हमें करंट मार्केट प्राइस में अपनी पोजीशन बनानी चाहिए या फिर नहीं। अगर आपने ये स्टॉक आज बाय किया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आपने रिसेंटली इसके डिविडेंड के लिए भी अप्लाई किया है तब भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आज की बात करते हैं। आप देख सकते हैं इसकी ओपनिंग ही लोअर साइड पे होती है 98.90 पे। उसके बाद आप देख सकते हैं ये स्टॉक अभी आपको दिख रहा है 97.50 पे। अभी लगभग लगभग दोस्तों 20 मिनट बचे हुए हैं मार्केट क्लोज होने में और ज़्यादा आपको चेंजेस दिख सकते हैं। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं हम कि इसमें आज आपको छः साढ़े छः परसेंट की गिरावट क्यों दिखाई दी है, फिर हम आगे बात करेंगे। तो दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आपका कोई डाउट या फिर कोई क्वेरी है तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, बात करते हैं अभी इसकी गिरावट की। तो गिरावट का कारण है इसका डिविडेंड। दोस्तों, इसने डिविडेंड दिया है 7.50 पर शेयर का और इसी वजह से आपको एडजस्टमेंट दिखी है। ये गिरावट नहीं है, ये एक एडजस्टमेंट है जो डिविडेंड की एडजस्टमेंट होती है। आज इसका एक्स डेट है तो इसी वजह से आपको ये फॉल दिख रहा है। जो डिविडेंड कंपनी ने दिया है वो दिया है 7.5 का, उसी वजह से ये आपको एडजस्टमेंट दिख रही है। I hope ये मैं आपका डाउट सॉल्व कर पाया हूँ। तो दोस्तों, अभी मैं आपको एनएसई की वेबसाइट पे लेके जाना चाहूँगा, आज का ट्रेड देखेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपकी आगे की पोजीशन क्या होनी चाहिए आईओसी में। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, मैं एनएसई की वेबसाइट पे आ चुका हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रीवियस क्लोज है इसका 104.10, ओपनिंग होती है 99.80 पे, हाई बनाता है ये 99.80 का और लो बनाता है 97 का। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, आज जो शेयर ट्रेड हुए हैं लगभग लगभग four crore thirty one lakh eleven thousand ninety one share जो है दोस्तों आज ट्रेड हुए हैं। अच्छी वॉल्यूम जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ percentage of deliverable quantity to traded quantity, तो 42.78% की डिलीवरी जो है दोस्तों उठाई गई है। लगभग लगभग डेढ़ करोड़ की डिलीवरी यहाँ पे उठाई गई है। और ये जो दोस्तों डाटा है ये दो बजे का है, तो इस डाटा को आप मार्केट क्लोज होने के बाद देखिएगा, आपको डाटा चेंज होता हुआ दिखेगा। यहाँ पे आप ऑर्डर बुक में देख सकते हैं सेलिंग प्रेशर आपको दिखाई दे रहा है लगभग लगभग fifty two lakh forty five thousand eight hundred sixty four shares जो हम दोस्तों सेलिंग क्वांटिटी में लगे हुए हैं। और अगर बाइंग की बात करूं तो twenty eight lakh thirty three thousand nine hundred ninety three shares जो हैं दोस्तों यहाँ पे लगे हुए हैं। तो अभी बात करते हैं कि अगर आपने डिविडेंड के लिए अप्लाई किया है तो आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों आपको डेफिनेटली अगर डिविडेंड मिला है तो आपको फॉल भी यहाँ पे देखने को मिला है, यहाँ की चीज़ वहाँ पे एडजस्ट हुई है। तो मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आप निकलने की सोच रहे हैं और अगर आपको लगता है कि मैं अभी प्रॉफिट में हूँ तो आप निकल सकते हैं, क्योंकि आपने जब ट्रेड लिया होगा तो आपने पूरी सोच बनाई होगी कि मैं रिकॉर्ड डेट वाले दिन निकल जाऊंगा। तो अगर आपने डिसीजन ऐसा लिया है और आपको लगता है कि मैं डिविडेंड मिलने के बाद प्रॉफिट में हूँ एक दो परसेंट, तो आप डेफिनेटली निकल सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपने कौन से प्राइस पे बाय किया है। अगर आपने सौ रुपये के आसपास बाय किया है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वेट करें। अगर आप 98, 96 या फिर 94 पुराने बैठे हैं इसमें तो आप डेफिनेटली इसमें निकल सकते हैं। अगर आपने 100 या 100 से पार में लिया हुआ है ये, तो आपको मैं सलाह दूंगा कि आप यहाँ पे वेट करें। उसके बाद बात करते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक कैसा है, तो definitely IOC one of the best contender. अब निफ्टी फिफ्टी के जो लो पी स्टॉक्स हैं उनमें ये आता है। मैक्सिमम आपको हालांकि वही स्टॉक्स देखेंगे जो पीएसयू स्टॉक है, बट डेफिनेटली ये वन ऑफ द बेस्ट है। आपको छः से सात आठ परसेंट का डिविडेंड यील्ड मिलेगा, शानदार आपको एफडी के रिटर्न्स वहीं से पूरा कर देता है। और मार्केट में इट्स ऑल अबाउट प्राइस, और प्राइस अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है। और कंपनियां जो है वो दोस्तों रिसेंटली अच्छा करना शुरू करेंगी और आपको यहाँ पे अच्छी खासी रैली यहाँ पे देखने को मिल सकती है। और ये स्टॉक आने वाले समय में आपको सौ से डेढ़ सौ से ऊपर मिल सकता है। सौ तो अभी आ चुका है, तो आपको डेफिनेटली डेढ़ सौ के ऊपर भी जाता हुआ दिख सकता है। अगर आप टाइम होराइजन की बात करेंगे तो मैं आपको समय दूंगा तीन से छः महीने में आपको ये लगभग लगभग दोस्तों डेढ़ सौ रुपये के आसपास दिखेगा और डेफिनेटली दिखना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आपको कंसोलिडेशन दिखी है इस स्टॉक में। इसमें मैं पीएसयू स्टॉक की बात करूंगा और पीएसयू का समय आ चुका है और ये आपको डेढ़ सौ के आसपास मिलना चाहिए। बट हाँ, एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा कि जो बंदे सेफ प्ले करना चाहते हैं या फिर डिविडेंड लवर हैं वही इन स्टॉक में अपना निवेश डालें, वरना आप और कोई स्टॉक पिक कर सकते हैं जिनका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो आपके फेवर में है और वहाँ से आपको अच्छी खासी रैली मिलेगी। ये इस तरह के स्टॉक बिल्कुल भी नहीं है जो आपको सौ दो सौ परसेंट के रिटर्न्स कमा के दे।